हेलो दोस्तों, Dipu ka kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज हम बनाएँगे आलू बॉयल करके finger रोल और देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनाएँगे और मिनटों में तैयार करेंगे। तो चलिए हम इस finger रोल को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने बॉयल करके आलू को रख लिया है। तो बॉयल आलू को पहले हम इसे खूब अच्छे से मैश कर लेंगे। इसे खूब अच्छे से मैश करना है और इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दे रही हूँ और हरा धनिया डाल दे रही हूँ और इसमें हम कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और एक चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और इसे हम खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यह देखिए खूब अच्छे से मिक्स हो गया है। इसे अब हम ऐसे रख देते हैं। तो खूब अच्छे से तो यहाँ पर ये खूब अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे हम देखिए नीचे जो है थोड़ा सा मैं कॉर्नफ्लोर नीचे लगा देंगे। उसके बाद खूब अच्छे से इसे हमें फैलाना है। पहले तो हम इसे हाथों से फैलाएँगे, उसके बाद देखिए हाथों से खूब अच्छे से फैला दिए हैं। तो इसके ऊपर भी हमें कॉर्नफ्लोर थोड़ा सा डाल देना है और फिर हाथों से खूब अच्छे से इसे हमें फैला देना है। इसके बाद हम देखिए बेलन से इसे हम खूब अच्छे से चारों तरफ से पतला सा हम बेल लेंगे और इसके किनारे किनारे जो है इसे हम निकाल देंगे। और ये देखिए पतले पतले स्लाइसेस में हम इसे काट लेंगे। तो यह देखिए इतने ही पतले आपको काटना है, बहुत ही ज़्यादा मोटे नहीं काटना है। तो यह देखिए खूब अच्छे से पतले पतले स्लाइस में कट गया है और इसे हम बीच से भी काट देंगे। अगर आपको बड़े वाले finger चाहिए तो ऐसे रहने दीजिए, अगर छोटे पीस में चाहिए तो मैं छोटे पीस में रख रही हूँ इस तरीके से। तो देखिए कितने अच्छे से ये निकल आया है। और यहाँ पर तेल गरम हो गया है तो मैं एक एक करके इसे डाल देते हैं। हमें एक ही साथ नहीं डालना है, एक एक करके और कुछ सेकंड रुक कर डालना है। तो ये बहुत ही अच्छे से फूलेंगे और क्रिस्पी होंगे। तो चलिए इसी तरीके से हम डालेंगे बारी-बारी करके। तो देखिए मैं डाल दी हूँ और इसे हमें देखिए तुरंत नहीं चलाना है, इन्हें कि इसे तुरंत करें। तो ये देखिए खूब अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, दोनों तरफ से हो गए हैं, गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं। तो ये खूब अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इसे फ्राई करने में तीन से चार मिनट लगे हैं। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम दूसरा बैच भी फ्राई करेंगे। तो यह देखिए तेल खूब अच्छे से गर्म होना चाहिए। उसके बाद हमें गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखना है, बहुत ही ज़्यादा हाई नहीं रखना है, नहीं तो बीच में कच्चे रह जाते हैं। तो यह देखिए इसी तरीके से मेरा दूसरा बैच भी तैयार है। तो बस फटाफट इसी तरीके से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए बॉयल किया हुआ finger रोल तैयार है। इसे मैं हरी चटनी और टमाटो केचप के साथ खा रही हूँ और आप सब भी इसी के साथ खाइएगा, काफ़ी अच्छा लगेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। मैं आप सबसे एक बार नहीं बार बार कहूँगी, तो प्लीज़ आप सब बनाइएगा। और जो भी मेरे भाई बहन देख रहे होंगे वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
आप इसी तरीके से हमें सपोर्ट करते रहिए ताकि।